Hello friends, MEENU MARWADI RASOI में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए सर्दियों की खास बाजरे की रेसिपी लेके आए हैं, जो पौष्टिक भी है, गुणकारी भी है और इसे हेल्दी भी बनाएंगे। और इसे बनाने में घंटों लगते हैं, जो घंटों का काम मिनटों में करेंगे और और भी ज़्यादा इसे पौष्टिक बनाएंगे। तो हर घर में ये हफ्ते में दो या तीन बार ज़रूर बनानी चाहिए, हर घर में बननी चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है, पौष्टिक भी होती है। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो दोस्तों रेसिपी को पूरा अच्छे से फॉलो कर किया करें ताकि आप भी अच्छे से समझ पाए सभी चीज़ों को। और दोस्तों रेसिपी अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो ये देखिए मैंने 250 ग्राम बाजरा लिया है और बाजरे को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, बिल्कुल क्लीन कर लिया है इसे और बहुत अच्छे से ही साफ़ करना है। और इधर देखिए मैंने आधा कप से थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी कर लिया है और गर्म पानी इसके अंदर डाल देंगे हम 5-6 चम्मच। इसको गीला करना है, ये बाजरा अच्छे से गीला हो जाए और फिर इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। तो इससे क्या होगा कि एक तो हमारा ये बाजरा फूल जाएगा और ये अच्छे से बनेगा और इसके ऊपर जो भी छिलका होगा ना वो पूरा निकल जाएगा। जब हम इसे निकालेंगे तो अच्छे से निकल जाएगा, अच्छे से साफ़ हो जाएगा ये बाजरा। तो देखिए मैंने 5-6 मिनट इसे ऐसे ही रख लिया है गर्म पानी में छींटे दे के। तो ये देखिए हल्का सा ये फूल भी गया है और इसमें थोड़ी नमी भी आ गई है। तो इसके जो छिलके हैं ना वो आराम से उतर जाएंगे। जब इसे हम छिलके निकालते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन जब इस तरीके से हम निकालेंगे ना तो बहुत ही आसानी से 5 मिनट भी नहीं लगेगा। तो देखिए मैंने मिक्सी जार में डाला और इसे पल्स मोड पे रुका, फिर चलाया, रुका, फिर चलाया, रुका, फिर चलाया, इस तरीके से मैं इसे चला रही हूँ। तो देखिए तो ये बाजरा हमारा पूरा पिसेगा भी नहीं और इसके छिलके छिलके निकल जाएगी। तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे हम। ये अगर आपको सूखा लग रहा हो तो 2-3 चम्मच गर्म पानी के और डाल दीजिए। तो पल्स मोड पे मैंने इसे 2-3 मिनट चला लिया है। पल्स मोड पे ही चलाना है इसके छिलके उतारने के लिए, डायरेक्ट फुल नहीं करके चलाना है। तो देखिए मैंने एक परात के अंदर इसे डाला, छन्नी ली है और छन्नी के ऊपर डाल के इस तरीके से हाथों से क्रश करेंगे, मसलेंगे तो ये पूरे छिलके निकल के बाहर आ जाएंगे बाजरे के। तो इस तरीके से अगर हम बनाएंगे ना तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी हमारी जो रेसिपी हम बना रहे हैं बाजरे की खिचड़ी। इसे पौष्टिक बना रहे हैं, किस तरीके से पौष्टिक बना रहे हैं वो आगे आप वीडियो में देखिए।
तो मैं अभी आपको पूरा दिखाऊंगी अच्छे से कि इसके पूरे छिलके अच्छे से आराम से साफ़ हो जाते हैं। तो ये देखिए नीचे परात में इसका कचरा हो गया है और इसे और मसल लेंगे एक बार, जो भी रह गए होंगे छिलके वो भी इसे निकल जाएंगे। इस तरीके से मसल देंगे बहुत ही अच्छे से हथेलियों से रगड़ रगड़ के। फिर इसे इस तरीके से हम फटक लेंगे तो थोड़ा बहुत और कुछ छिलके रह गए होंगे ना वो भी निकल जाएंगे। ये देखिए आराम से। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से साफ़ भी हो गया है। और देखिए हमारा बाजरा ऐसे के ऐसे है, बिल्कुल इसके छिलके छिलके ही निकले हैं इस तरीके से। तो इसे हम फिर से मिक्सी में डाल देंगे। तो थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे पाँच छः चम्मच, और फिर उसी तरीके से हम पल्स मोड पे इसे बंद करेंगे, रुकेंगे, चलाएंगे, इसी तरीके से इसे पीसते रहेंगे। पाँच मिनट लग जाएगी इस तरीके से करते करते। तो आप देख लीजिए आपको कितना मोटा या पतला चाहिए। तो ये देखिए अभी थोड़ा मोटा है तो मैं इसे थोड़ा सा और पीसूंगी। तो ऐसे लगेगा ही कि नहीं कि आपने ये मिक्सी में पीसा है, ऐसे लगेगा कि आपने ये अमान दस्ते में ही कूट के बनाई है। जो देसी तरीके से गांव में बनाई जाती है ना, उसी तरीके से बन के तैयार होगी और उतनी ही टेस्टी बनेगी। दोस्तों एक बार आप मेरे कहने पे इस तरीके से बनाइए, किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आपने ये मिक्सी में बनाई है। ऐसे ही लगेगा कि आपने ये हाथों से कूट कूट के ही बनाई है। अमान दस्ते में जब हम कूटते हैं तो घंटों लग जाते हैं, लेकिन घंटों का काम मिनटों में इस तरीके से हो जाएगा दोस्तों। तो ये देखिए आप खुद ही देखिए, नहीं लग रहा है ना एकदम जैसे मिक्सी में पीसा है हमने, ऐसे ही लग रहा है ना जैसे हमने कूटा है इसे बाजरे को। और इधर देखिए मैंने कुकर में पहले ही पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। ढाई सौ ग्राम हमारा बाजरा था और एक किलो से थोड़ा ज़्यादा पानी मैंने पहले रख दिया था। पानी कम ज़्यादा हम बाद में भी कर सकते हैं। तो इसमें देखिए मैंने एक बड़ी चम्मच मक्खन की डाली है। मक्खन से बहुत ही टेस्टी बनेगा हमारी ये जो हम बना रहे हैं ना रेसिपी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी, पौष्टिक बनेगी। और ये देखिए मैंने यहाँ पे लिए सोयाबीन। सोयाबीन को मैंने आधा घंटा पानी में पहले ही भिगो दिया था अच्छे से वॉश करके, ये इसके अंदर डाल देंगे। और ये देखिए मूंग और मोठ मैंने साबुत लिए हैं, इन्हें भी मैंने आधा पौन घंटा पहले ही भिगो दिया था और ये इसके अंदर डाल देंगे। तो हम दाल कोई सी भी यूज़ लेना तो वो बहुत ही हेल्दी गुणकारी होती है। और यहाँ पे देखिए मैंने रोस्ट की हुई मूंगफली है, ये इसके अंदर डाल देंगे। आप चाहे तो इसके छिलके हटा के भी डाल सकते हो या ऐसे भी डाल सकते हो। अगर आपके पास साबुत मूंग और मोठ ना हो तो यहाँ पे दाल का भी यूज़ ले सकते हो आप।
और देखिए ये गुड़ गुड़ अपने स्वाद के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा डाल दीजिए तो अलग से मिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। पानी में अच्छे से उबाल आ गई है। और देखिए इस इस बाजरे को जो हमने पीसा था उसको कैसे डालना है, इस तरीके से एक मुट्ठी डालेंगे, फिर इसको चारों तरफ से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर एक साथ डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ हो जाएगी, फिर वो तोड़ने में नहीं आएगी और अच्छे से पकेगी भी नहीं हमारी खिचड़ी। अगर आप यहाँ पे कोई सब्जी काट के डालना चाहते हो, जैसे यहाँ पे थोड़ी बहुत गोभी भी डाल सकते हो, गाजर भी डाल सकते हो आप, या आलू भी डाल सकते हो छोटे-छोटे टुकड़े करके, या सब्जियों में तड़का लगा के फिर इसमें डाल सकते हो, सब्जियाँ इसके साथ पका सकते हो और भी ज़्यादा पौष्टिक बनाने के लिए। तो इसे दो सीटी लगवा लेंगे हम। आपकी कितनी सीटी में पकती है ये खिचड़ी, उतनी सीटी इसमें लगवा लीजिए। तो मैंने यहाँ पे तीन सीटी लगवाई थी और ये देखिए इस तरीके से। अगर यहाँ पे आपकी गाढ़ी हो गई तो गर्म पानी करके और डाल दीजिए इसमें। इस तरह से हमारी ये खिचड़ी बनके तैयार है दोस्तों। देखिए घंटों का काम मिनटों में हो गया है हमारा और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनी है इस तरीके से। तो मैंने एक बाउल के अंदर इसे निकाल लिया है।
तो इसके ऊपर एक चम्मच देसी घी, मक्खन या देसी घी और डाल दीजिए। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट हमारी बाजरे की खिचड़ी बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और पौष्टिक भी है। इजी तरीका भी है बनाने का। घंटों को काम मिनटों में हो जाएगा, फालतू मेहनत भी नहीं लगेगी और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनती है इस तरीके से। तो इन सर्दियों में इस बाजरे की खिचड़ी को आप सब लोग ज़रूर बनाइए, बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत ही अच्छी लगेगी और साथ ही साथ पौष्टिक भी है। तो दोस्तों आप सभी को रेसिपी अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।